C.E.N. News देश प्रदेश की ताज़ा तरीन खबों के लिए C.E.N. News को सब्सक्राइब करें और रहें पलपल की खबर से हर पल बाखबर अमरिट सर के मजीठा बाइपास परस्थित रामनगर कॉलोनी में उस समय संसनी फैल गई जब पुरानी रंचश के तहत बीती राद विकास भाया नामक युवक ने शमशेर सिंग के घर पर अपने 10 से 15 साथियों के साथ इटो और बोतलो के द्वारा हमला कर दिया हमले में शमशेर सिंग के पडोसी के घर के बाहर खड़ी कार को छती ग्रस्त कर गए पडोसी ने प्रशासन से मांग की है कि हमारा जो कार का नुखसान हुआ है उसके पैसे दिलाए जाएं क्योंकि हमारे साथ कोई दुश्मनी नहीं थी दूसरी तरफ शमशेर सिंग के परिवार जनों का कहना है कि 4-5 महिने पहले राजी नामा हो चुका था लेकिन पुरानी रंजिश के चलते उन्होंने फिर रात के वक्त हमारे घर पर हमला किया है जिससे पडोसी की कार को छटी ग्रस्त कर गए हैं पुलिस ने मामला दर्चकर आरोपी विकास भाईया और उसके साथियों को पकड़ने के लिए च्छापे मारी शुरू कर दी है ते एक विशार है एक लारा बाकी आनपड़ा पशाते मुंडे पता नहीं कितने के पंदरा भी जाने कितो हो पे रहन वाले वाबाबा दीप सेंग रहन कलों ने रहन आले हैं जो लिए कोई ने निक बोड़ी ने जली बोदला ना इखडा गोड़ी अरगा ही अजिए बैठे ही राती गल्ला कर देवे पैंजी तुमें बस नहीं दोकी आगे थे वनाजे उना चेरनु आगे और चलने लाग पे रोड़े अहीं होते हैं बड़ा चेरे ना जी गड़ी दानक्सान की ता रोड़े रोड़े मारे हैं फिर बोटला तोड़ी हैं पुराणी पाजी चार में लड़ाई है मेरे देवनों सट्टा लाइया हैं वास्वापा कोई ने स्टैप चुक्या कोई गालबात नहीं हुए उनकी मांगा है उनकी मा मेरे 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 बहुत जाता नक्सान हो या मेनों थोड़ा बाता पी खार्चा पानी चाही दाया या यह रामनेगर कलानी जी ए आम बड़ा सार में बाइपास में इठारो रहा है